हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड्स, Namo pharmacy YouTube channel पे आपका स्वागत है। आज हम आपको Liv 52 tablet के बारे में बताने जा रहे हैं। यह Liv 52 tablet क्या काम में आती है, किस कंडीशन में दी जाती है, किस कंपनी की है, इसकी एमआरपी क्या है, इसके यूजेज क्या है, इसके बारे में पूरा जानने के लिए आप हमारे वीडियो में अंत तक बने रहें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आने वाली सभी वीडियो आप तक तुरंत पहुँचेगी। आप Liv 52 tablet के बारे में जानने के लिए आपको पूरे वीडियो में अंत तक बने रहना है और इसके बारे में पूरी जानकारी, संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में आप मिलेगी। अब देखिए वीडियो पूरा। फ्रेंड्स, आज हम आपको Liv 52 tablet के बारे में बताने जा रहे हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स, हम आपको बता दें कि यह हिमालय कंपनी का ब्रांड है और इसमें जो साल्ट मिले हुए हैं वो आठ साल्ट मिले हुए हैं, जो आपको स्क्रीन पे भी दिखाई दे रहे होंगे, क्योंकि इस डिब्बी पे पूरा आपको क्लियर नहीं दिखाई दे रहा है, इसलिए हम स्क्रीन पे भी आपको इसके पूरे जो साल्ट हैं, आठ जो साल्ट से मिलके यह Liv 52 tablet मिली हुई, बनी हुई है। लेकिन इसके दो ही साल्ट जो मेन होते हैं, जो काम करते हैं, जैसे हिमसरा है वो पैंसठ मिलीग्राम और कसरी वो भी 65 मिलीग्राम एक टैबलेट में मिला हुआ है। जैसा कि फ्रेंड्स इसमें लिखा हुआ है Liv 52, इसके नाम से ही पता चलता है कि यह लीवर से संबंधित बीमारियों के लिए, लीवर से संबंधित ट्रीटमेंट के लिए पेशेंट को दी जाती है। अगर किसी पेशेंट में अल्कोहल लेने की आदत है, वह उसका लीवर की टॉक्सिसिटी कम हो गई है, तो वह Liv 52 tablet लेकर अपने लीवर की टॉक्सिसिटी को बढ़ा सकता है, लीवर की टॉक्सिसिटी को बैलेंस कर सकता है। अगर किसी पेशेंट में फैटी लीवर है, जॉन्डिस है जिसे पीलिया भी कहते हैं, उसके ट्रीटमेंट के भी लिए भी आप Liv 52 tablet को ले सकते हैं। अगर कई पेशेंट और कई जो बॉडी बिल्डर होते हैं वह भी इसका Liv 52 tablet का वेट गेन के लिए लेते हैं। जिम जाने वाले व्यक्ति भी इस Liv 52 tablet को लेते हैं, जिससे उनका वेट गेन हो सके। और फ्रेंड्स, सबसे अच्छी बात है कि जिन जो पेशेंट प्रोटीन लेते हैं, यानी जिम जाने वाले अधिकतर व्यक्ति प्रोटीन लेते हैं, तो वह भी Liv 52 tablet का यूज लेते हैं, क्योंकि प्रोटीन का एब्जॉर्प्शन लीवर में होता है और उसकी टॉक्सिसिटी को बैलेंस करता है यह। कई लोग Liv 52 tablet को भूख लगने के लिए भी काम में लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको इस, इसके बारे में पूरा जानकारी मिल गई है कि यह क्या काम में आती है। अब फ्रेंड्स, इस Liv 52 tablet की ए, सबसे बड़ी बात है कि डोज, डोज के बारे में बहुत कम लोगों को पता है। तो फ्रेंड्स, हम आपको बताते हैं कि इसकी सही डोज डॉक्टर और या फार्मासिस्ट की सलाह से ही लेनी चाहिए।
फिर भी कॉमनली डोज होती है वो है, हम आपको बता देते हैं कि फ्रेंड्स इसकी डोज सुबह शाम एक एक टैबलेट ली जाती है और आ, कुछ पेशेंट में अगर ज़्यादा प्रॉब्लम होती है तो वह दिन में तीन बार एक एक डोज भी लेता है और कई जगह इसकी एक एक दो दो टैबलेट दिन में तीन बार भी दी जाती है। वो पेशेंट की टॉक्सिसिटी और पेशेंट लीवर पेशेंट के लीवर की टॉक्सिसिटी और पेशेंट की कंडीशन के आधार पे ली जाती है। अगर पेशेंट अगर फ्रेंड्स हम आपको इसकी एमआरपी की बात करें तो इसकी एमआरपी है वह 120 रुपये की 100 टैबलेट आती है, जो समय के साथ बढ़ती और घटती भी रहती है। इसकी डोज की बात करें तो फ्रेंड्स इस Liv 52 को दो से तीन महीने तक रेगुलर दिया जाता है और कुछ पेशेंट में यह लंबे समय तक भी दी जा सकती है। कई जगह जैसे कुछ पेशेंट होते हैं वह पेन किलर दवाइयाँ लेते हैं जिससे उनके लीवर में इफ़ेक्ट पड़ जाता है, तो उन्हें भी यह Liv 52 tablet दी जाती है, जो डॉक्टर उन्हें Liv 52 लेने की सलाह देते हैं। और फ्रेंड्स अब बात करें साइड इफ़ेक्ट की तो फ्रेंड्स Liv 52 का कुछ भी साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिला है, लेकिन कुछ कॉमन पेशेंट होते हैं, कुछ टेम्परेरी साइड इफ़ेक्ट होते हैं, जैसे किसी किसी पेशेंट में देखने को मिल सकते हैं। अगर किसी पेशेंट में इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट जैसे नोजिया और वॉमिटिंग हो सकती है तो वह अपने डॉक्टर को बता दे, जिससे इसकी डोज कम ज़्यादा की जा सकती है। अगर फ्रेंड्स आपको हमारा यह वीडियो Liv 52 अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर कर दें, जिससे आने वाली सभी वीडियो लाइक वीडियो को लाइक शेयर कर दें और अपने रिश्तेदारों को भी शेयर कर दें, जिससे उन्हें भी इस टैबलेट के बारे में पता चल, चल सके। अगर वीडियो पे आप नए हैं तो वीडियो को ज़रूर से सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर ले, जिससे आने वाली सभी वीडियो आप तक तुरंत पहुंचेगी। धन्यवाद फ्रेंड। स्वच्छ भारत, स्वस्थ भारत।